सहायक आयुक्त को ग्रामीणों ने बनाया बंधक। सूरजपुर के खोटगांव स्थित आदिम जाति कल्याण विभाग के कन्या आश्रम में निरीक्षण के लिए पहुँचे विभाग के सहायक आयुक्त को ग्रामीणों की नाराजगी का सामना करना पड़ा, जहाँ नाराज ग्रामीणों ने सहायक आयुक्त को लगभग दो घंटे तक मौके से जाने नहीं दिया, वहीं बंधक बनाने जैसी हालत बना दी। जानकारी के मुताबिक कन्या आश्रम के एक छात्रा को इलाज अभाव में सिर में घाव बन गया था। देखभाल के अभाव के कारण ग्रामीण आश्रम अधीक्षक पर कार्रवाई की मांग कर रहे थे। वहीं निरीक्षण के लिए पहुँचे सहायक आयुक्त विश्वनाथ रेड्डी के द्वारा कार्रवाई का आश्वासन नहीं दिया जा रहा था, जिससे ग्रामीण आक्रोशित हो गए, जिसकी जानकारी एसडीएम भैया थाना को मिलने के बाद मौके पर पहुँच तीन दिन में जाँच कर अधीक्षक के खिलाफ कार्रवाई का आश्वासन दिया, तब जाकर ग्रामीणों का आक्रोश शांत हुआ।
हम बोल वहाँ करीब लगभग डेढ़ दो घंटा से खड़ा थे और जानना चाह रहे थे कि जो लड़की का दो दिन पहले सिर में कीड़ा हुआ था, उसका जानकारी के लिए वहाँ हम लोग गए थे। बहुत सारा पब्लिक करीब साठ सत्तर सौ के लगभग में वहाँ पब्लिक रही। बाहर से हम लोग खड़े थे, अंदर से कोई गेट नहीं खोला गया। करीब दो घंटा के बाद भी बोले हम लोग कि भाई अंदर जाके जानकारी दिया जाए तो नहीं खोले। बोले कि एक दिन बाद आइए, एक डेढ़ बजे तो फिर खोलेंगे। अधीक्षक के बारे में क्या बताएँ, और जिनका काम लचर पचर है तो उनका ऐसे रहना ना रहना ठीक नहीं है। बच्चे का भविष्य सब गड़बड़ा रहा है और ऐसा यहाँ के शासन का ये क्या व्यवस्था है समझ में नहीं आता है कि।
लेकर जो बातें सामने आएंगी उसकी जांच होगी और यदि गलत पाया जाता है तो निश्चित रूप से कार्रवाई की जाएगी।
सर कितने दिवस के भीतर कार्रवाई हो जाएगी सर?
रविवार को मैं जांच करूंगा और कम से कम तीन दिवस और लगेंगे उसके बाद जांच के बाद।
तीन दिवस के अंदर कार्रवाई हो जाएगी।
बिल्कुल बिल्कुल।